देखिए पहले टॉपिक का मतलब समझिएगा, motion of a straight conductor in a uniform magnetic field. अगर उतना ही लिखा रहता तो कहना वो चाहते हैं कि अगर किसी यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में कोई कंडक्टर मूव करता है तो उसमें क्या एक्शन होता है, उस कंडक्टर के अंदर होता क्या है, ठीक है। और उसमें टॉपिक का नाम क्या है, इंड्यूस्ड पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है, या दूसरा इसका नाम है Motional EMF. कुछ बुक्स में केवल इंड्यूस्ड पोटेंशियल डिफरेंस लिखा होगा, कहीं कहीं पर आपको Motional EMF देखने को मिलेगा। सावधान, देखो पोटेंशियल डिफरेंस का मतलब तो ये हो गया कि भाई एक इलेक्ट्रिक फील्ड जहां क्रिएट हो जाए, अगर कहीं इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट है तो वहां पोटेंशियल डिफरेंस होगा, होगा ना। और इलेक्ट्रिक फील्ड कब क्रिएट होगा, जब एक जगह चार्ज इकट्ठा हो जाए, ठीक है। अब जरा समझने की कोशिश करिएगा, हमने कहा एक कंडक्टर है, जो हम कह रहे हैं वो थ्योरी आप नोट्स बनाएंगे। Suppose it is a conductor, इसका कुछ नाम दे दो जेके, एक कंडक्टर है और इसकी जो लेंथ है वो कितनी है, एल है। क्या ज़रूरत है वो बात की बात है। और ये एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है, ये मैग्नेटिक फील्ड बना हुआ है। ये मैग्नेटिक फील्ड पहचानते होंगे आप, जो लोग नहीं पहचानते वो समझ लें। देखो मैग्नेटिक फील्ड में एक नॉर्थ पोल होता है, एक साउथ पोल होता है। मैग्नेटिक लाइंस कहाँ से निकलती हैं, नाक से निकलती हैं, मतलब नॉर्थ से निकलती हैं, ठीक है। तो जो आपका मैग्नेटिक कंपास का इंडिकेटर होता है, ये एरो किसको इंडिकेट करता है? <clears throat> अच्छा, जो कंपास ऐसे बनी होती है ना, ऐसे कंपास होती है, ऐसे ऐसे बनती है ना, हम बना नहीं पाते हैं वैसे, ऐसे जो होती है उसमें वो रेड कलर लगा देते हैं वहाँ पर, मतलब कलर चेंज कर देते हैं, जिससे आप वो जो भी है, नहीं नहीं नॉर्थ मेन तो हेड कौन है, हेड कौन है, मेन हीरो के लिए यूज़ किया जाएगा। तो अब हम सस्ती वाली बता रहे हैं ना, तो एरो क्या दिखाता है, नॉर्थ पोल, ठीक है। अब मान लिया पेपर पर आपको नॉर्थ साउथ दिखाना है तो मैग्नेटिक फील्ड ऐसे दिखा दो आप जैसे दिखाना हो, लेकिन अगर पेपर के परपेंडिकुलर दिखाना है तो ऐसे तो करोगे नहीं, निडल खोस दिया ऐसे, अगर ऐसे खोस दोगे तो किताब कॉपी बंद नहीं हो पाएगी। तो उसके लिए क्या करते हैं, देखिए ध्यान से, अगर मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ जा रहा है, अंदर बोले तो नॉर्थ पोल अंदर जा रहा है, ठीक है, तो एरो अंदर जा रहा है ना, एरो अंदर जाता है तो एरो का पीछे का पार्ट दिखाई पड़ता है, पीछे का क्रॉस पार्ट होता है, ठीक है। तो आपको क्या दिखाई पड़ेगा, क्रॉस। इस क्रॉस का मतलब क्या होता है कि मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ है, नॉर्थ पोल अंदर जा रहा है, ठीक है। अगर पेपर के परपेंडिकुलर आउटवर्ड आ रहा है तो इस पेपर के परपेंडिकुलर जैसे बाहर निकलेगा आपको उस एरो की टिप दिखाई पड़ेगी। टिप बोले तो ये डॉट दिखाई पड़ेगा, ठीक है, यानी ये मैग्नेटिक फील्ड है। तो हमने कहा कि suppose JK is a conductor. अब कंडक्टर का मतलब ये तो हमको मालूम है कि it is having free electrons, इसके अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, लेकिन करंट नहीं है अभी भी, because electrons are having random motion, उसमें एक ब्राउनियन मोशन, रैंडम मोशन हो रहा है, तो नेट करंट उसमें जीरो है, उसका कोई मतलब नहीं है। अब कह रहे हैं ये मान लिया इस कंडक्टर में, सॉरी इस मैग्नेटिक फील्ड में वी वेलोसिटी से मूव करेंगे। अब जरा सावधान, जब इस कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में आपने रखा होगा तो इसके अंदर से मैग्नेटिक लाइंस गुजरी होंगी। मैग्नेटिक लाइंस बोले तो फ्लक्स, और जब यानी कि इसके चार्ज पार्टिकल मूव कर रहे हैं, तो जब कोई चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में मूव करता है तो उस पर फोर्स एक्ट करता है चार्ज पार्टिकल पे, जिसको कि हम क्या कहते हैं, लॉरेंज फोर्स। उसकी वैल्यू क्या होती है, उस लॉरेंज फोर्स की वैल्यू क्या होती है, क्यू ई बी। नहीं, थीटा तो 90 डिग्री यहाँ पर है ना। अब देखिए यहाँ पर फोर्स की डायरेक्शन क्या होती है, उसके लिए आप सिंपल बात से फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल ही लगा दो, ठीक है। क्या होता है, F B I, F B I कैसे मतलब, लेकिन यहाँ इंड्यूस्ड है भाई साहब, तो किसका रूल लगाएंगे, हाँ फ्लेमिंग का। अब आप कहेंगे आप भी तो ऐसे हाथ उठा रहे थे, तुम जानबूझ के उठा रहे थे। राइट हैंड रूल लगेगा। राइट हैंड रूल में अंगूठा किसको इंडिकेट करता है, तो आप मोशन ऑफ द कंडक्टर को इंडिकेट किया, ठीक है। उंगली किधर होगी, ये वाली बीच वाली उंगली किधर जा रही है, ऊपर। तो ऊपर जा क्या रहा है, करंट। करंट जा रहा है तो कौन सा चार्ज ऊपर जा रहा है भाई, यहाँ तो, यहाँ तो मतलब चार्ज देखना है ना। तो इसका मतलब पॉजिटिव चार्ज पे जो मैग्नेटिक फोर्स एक्ट करेगा उसकी डायरेक्शन किधर होगी, ऊपर की तरफ, मैग्नेटिक फोर्स। समझ में बात नहीं आई, समझ में बात आ रही है ना। और निगेटिव चार्ज पे नीचे की तरफ एक्ट करेगा, यानी जब JK conductor is, uh, moving with velocity v in the magnetic field, then the charge particle will experience the force, Lorentz force given by magnetic force is equal to Q V B sin 90। क्यों थीटा यहाँ पर क्या है, मैग्नेटिक फील्ड और मोशन के बीच का एंगल होता है ना। तो ये मैग्नेटिक फील्ड है, इधर देखिए ये मोशन है, तो दोनों के बीच एंगल कितना है, तो यहाँ पर साइन 90 हो जाएगा। तो यानी कि F M is equal to Q V B, ये फोर्स लगेगा। अब देखो इसके बाद क्या एक्शन हो रहा है, तो ये फोर्स लगेगा तो ये भाई साहब किधर जाना शुरू करेंगे, ऊपर जाएंगे ना। ऊपर जाएंगे तो कहाँ तक पहुंचेंगे वो, जे तक पहुंचेंगे, एंड तक पहुंचेंगे। और जब एंड में पहुंचेंगे तो यहाँ आगे रास्ता इनके पास है, तो धीरे धीरे यहाँ चार्ज इकट्ठा हो जाएगा, भाई आगे रास्ता नहीं है ना, और निगेटिव चार्ज यहाँ पर इकट्ठा हो जाएगा। अब देखिए, यानी ये कब हो रहा है? जब ये कंडक्टर लगातार मैग्नेटिक फील्ड में चल रहा है, तो इस फोर्स की वजह से, मैग्नेटिक फोर्स की वजह से, जिसको कि लॉरेंस फोर्स कहते हैं, इसकी वजह से पॉजिटिव चार्ज इधर जाएगा, निगेटिव चार्ज। बात पकड़ में आई? अब देखो ध्यान से, जब यहाँ पॉजिटिव इकट्ठा हो जाएगा, यहाँ निगेटिव इकट्ठा हो जाएगा, तो इसके अंदर एक पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप हो जाएगा या एक इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप हो जाएगा। अगर एक तरफ पॉजिटिव हो एक तरफ निगेटिव हो तो एक इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट हो जाता है ना, और उस इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से यहाँ पर एक पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा। तो इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल डिफरेंस में क्या रिलेशन होता है? ई इज इक्वल टू, मालूम है ना? देखिए electric field due to a point charge का फॉर्मूला आपने पढ़ा K Q by R square, याद है पहले चैप्टर में, और पोटेंशियल का फॉर्मूला पढ़ा के क्यू बाई आर. तो अगर इसमें इसको हम एक आर अलग कर दें और एक आर अलग कर दें तो वी लिखा है ना, तो ये we by are हो जाएगा ना। तो यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस अगर वी है, ये पोटेंशियल डिफरेंस जो डेवलप हुआ बिकॉज ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, क्या आपने बैटरी लगाई थी? हैं? क्या उसको इलेक्ट्रॉन उसे कोचे थे जाकर के, चल उधर चल उधर, आप दूर से सब काम कर रहे हो ना, इसलिए इसका नाम क्या दिया गया है? Induced potential difference. मोशन की वजह से इसलिए इसका नाम दिया गया Motional EMF, ठीक है। तो यानी कि अगर वी पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप हुआ है तो E is equal to क्या हो जाएगा? V by L. जरा सावधान, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी? प्लस से दूर माइनस की ओर। अब देखिए ध्यान से, ये यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप हो गया, अब यहाँ दिखाएंगे नहीं हम। तो अब इलेक्ट्रिक फील्ड इस चार्ज के साथ क्या काम करेगा? फोर्स लगाएगा ना, यानी ये इलेक्ट्रिक फील्ड इस चार्ज को फोर्स लगाएगा। किसी चार्ज पे इलेक्ट्रिक फील्ड के द्वारा जो फोर्स लगता है श्रीवास्तव जी, उसका फॉर्मूला क्या होता है? हैं? सो रहे हो का? सो रहे थे का? हाँ, एकदम जो है एफ बाई क्यू वन है, M one M two R square है, वी बराबर U plus A T, S U T plus F T square है, A plus B whole square, कहीं ना कहीं तो मिलेगा। इलेक्ट्रिक फील्ड में किसी चार्ज पार्टिकल पे लगने वाले फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है? फोर्स बराबर F by Q one, force बराबर F by Q one, F upon Q naught बराबर फोर्स, यानी फोर्स डिवाइडेड बाय समथिंग बराबर फोर्स, क्यू इंटू ई। यानी इस चार्ज पे एक फोर्स काम करेगा किधर की तरफ? पॉजिटिव पे किधर फोर्स लगेगा? निगेटिव की तरफ। यानी ये कौन सा फोर्स है? Electric force. और निगेटिव पे किधर लगेगा? थोड़ा जगह नहीं है, कंडक्टर की सेहत थोड़ी सी बड़ी कर देते हैं, बड़ी नहीं करते हैं, थोड़ा सा इसको दूर बना देते हैं, उसी में गुच पुच कुछ पुच हो गया है। ये पॉजिटिव चार्ज है, ये मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है, और ये इलेक्ट्रिक फोर्स नीचे लगेगा और निगेटिव पे ऊपर लगेगा, तो मैग्नेटिक फोर्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, क्यू इंटू ई या क्यू वी बाई एल। दूसरा इक्वेशन जरा समझिएगा, जैसे जैसे चार्ज मूव कर रहा है, ये कंडक्टर मूव कर रहा है, वैसे वैसे ये पॉजिटिव, पॉजिटिव चार्ज यहाँ इकट्ठा होते जा रहे हैं और निगेटिव चार्ज यहाँ इकट्ठा होते जा रहे हैं। क्या करंट फ्लो हो रही है? करंट फ्लो होने के लिए क्या चाहिए? पूरा सर्किट कंप्लीट होना चाहिए, ये कंप्लीट नहीं है, ठीक है। तो ईएमएफ तो इंड्यूस हो गया, लेकिन करंट फ्लो, हमने कल बात की थी कि ईएमएफ का मतलब करंट नहीं होता है, पोटेंशियल डिफरेंस आप अप्लाई कर दीजिए, लेकिन सर्किट अगर कंप्लीट नहीं है तो करंट फ्लो नहीं होगी। अच्छा, जैसे जैसे चार्ज इकट्ठा होता जाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू बढ़ती जाएगी। तो एक सिचुएशन ये आ सकती है कि दोनों फोर्स कैसे हो जाएं, इक्वल हो जाएं, यानी कि when F E is equal to क्या हो जाएगा, एफ एम। वो जब सिचुएशन आ सकती है, हमने ये नहीं कहा आ जाएगी, आ सकती है, जब ये इक्वल अपोजिट है एक सिचुएशन वहां पर आ जाएगी जबकि ये काम खत्म हो जाएगा, यानी आप चार्ज ऊपर जाना बंद कर देंगे, नीचे भी नहीं आएंगे क्योंकि दोनों एक दूसरे को अपोजिट फोर्स लगा रहे हैं ना। तो एफ ई बोले तो क्यू वी बाई एल, ये कैपिटल वी है, एफ एम बोले तो Q V B, Q Q cancel हो गया, तो वी इज इक्वल टू क्या हो गया, बी वी एल। बवाल हो गया। यही बवाल आपको बताना है, ये बवाल है, induced EMF is the बवाल which has come in this section. ये बवाल हो रहा है, नोट करिए, ये इंड्यूस्ड बवाल है, हैं? न लेना न देना, घुस गए जाते मैग्नेटिक फील्ड में, चल गया बुलडोजर। लिखो इसका एप्लीकेशन क्या है, कहाँ ये हमको दिखता है। किसी ट्रक, कोई ट्रक रोड पे जा रहा है, हमने कहा था मैग्नेटिक फील्ड के दो कंपोनेंट होते हैं, एक वर्टिकल कंपोनेंट, वर्टिकल कंपोनेंट में अगर हॉरिजॉन्टल ऐसे जा रहे होगे तो आप वर्टिकल कंपोनेंट कट करोगे, वर्टिकली जाओगे तो कोई दिक्कत, निकल जाओगे ऐसे, ठीक है भाई। बहुत सारे पेड़ खड़े हैं वर्टिकल, ठीक है, और आप खड़े खड़े चले जाओ, निकल जाओगे ऐसे ऐसे करते हुए अपना निकल जाओगे ना। और आप ऐसे ऐसे जाओ तो पेड़ों से जाके टकरा जाओगे। तो अगर हॉरिजॉन्टली आप चल रहे हो तो वर्टिकल कंपोनेंट को आप कट कर दोगे, ठीक है, नहीं कट करोगे। तो जैसे वाले ट्रक जा रहा है, तो ट्रक अगर रोड पे जा रहा है तो वो vertical component of magnetic field को कट करेगा। अब ट्रक का एक्सल होता है, एक एक्सल होता है भैया, चलता है ना उसका, तो उसके बीच में मैग्नेटिक फील्ड कट, कट हो रहा है, तो एक पोटेंशियल डिफरेंस उसमें डेवलप हो जाएगा, तो एक इंड्यूस्ड ईएमएफ क्रिएट हो जाएगा, जिसको कि कहेंगे हम ये वाला ईएमएफ पोटेंशियल। अब अगर सर्किट कंप्लीट हो गया तो इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होगी। तो मान लिया ट्रक में कोई विस्फोटक प-, पदार्थ रखा हुआ है और वो रोड पे चल रहा है, तो उसमें आग लगने की संभावनाएं हैं, ब्लास्ट होने की संभावनाएं बनी रहती हैं। इसलिए हम करते क्या हैं, हम जानते हैं ट्रक तो रोड पे ही चलना है, अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड खत्म नहीं कर सकते हम, खत्म कर सकते हैं। क्यों? उसके अगल बगल हाई मैग्नेट लगा दो, ए अर्थ के मैग्नेट को काटते रहना, नहीं हो सकता ना, क्योंकि हर जगह रोड एक ही, एक ही डायरेक्शन में थोड़े मैग्नेटिक फील्ड होगा, चेंज होता रहेगा ना। तो हम क्या करते हैं, ट्रक पे एक लोहे की कोई जो है वो चैन बांध देते हैं और उस चैन को रोड पे लटका देते हैं, तो रोड को छूती हुई जाती है कि अगर कोई इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हुई ट्रक में तो अर्थिंग मिल जाएगी और अर्थ में चली जाएगी। ठीक है, समझ में आई बात। इसी प्रकार से जैसे मान लिया कोई भी धावक है तो खड़े खड़े दौड़ेगा ना, कैसे ऐसे दौड़ेगा, खड़े खड़े दौड़ेगा ना, तो खड़े खड़े दौड़ेगा तो वर्टिकल कंपोनेंट के बीच से निकल जाएगा, तो वर्टिकल कंपोनेंट को वो कट करेगा। अगर वो, अच्छा हॉरिजॉन्टल की डायरेक्शन क्या होती है, नॉर्थ साउथ, तो अगर वो ईस्ट वेस्ट दौड़ रहा है तो वो इस वाली मैग्नेटिक लाइंस को हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट को कट करेगा। अब आप ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में दौड़ रहे हैं और ये नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड है, और ऐसे दौड़ेंगे तो ये मैग्नेटिक फील्ड कट करेगा ना, यानी आपकी बॉडी से जो मैग्नेटिक फ्लक्स पास हो रहा है वो चेंज होगा, और जब मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा तो आपकी बॉडी में एक Induced EMF जनरेट होगा। ठीक है, तो इसलिए कभी आप दौड़ते हो तो बड़ी बॉडी में चुनचुनाहट लगती है ना, गर्मी लगती है, एक तो ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ता है, तो ब्लड का सर्कुलेशन दो तरीके से बढ़ता है, आपके दौड़ने की वजह से केवल नहीं बढ़ता, समझ लीजिएगा। वो एक्सरसाइज करो उससे होता है, ठीक है, एक्सरसाइज से भी होता है, लेकिन दौड़ने से क्या होता है, जो मैग्नेटिक लाइंस आपकी बॉडी से पास हो रही हैं उसकी वजह से एक इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट हो जाता है, उसकी वजह से वो चुनचुनाहट बॉडी में होती है होती है। ठीक है, और अगर बहुत ज़्यादा आपने ऐसा कर लिया तो आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा अगर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो गई और वो अर्थिंग उसको मिल गई तो वो व्यक्ति पैरालाइज भी हो सकता है। क्योंकि पैरालाइज होने का कारण क्या है, हमारी बॉडी के इलेक्ट्रॉन का अर्थ में चले। दो कारण होते हैं, किसी के ब्रेन हैमरेज होता है, ब्रेन की कोई नस फट जाए ब्लड प्रेशर की वजह से, किसी वजह से। दूसरा होता है कि हमारी बॉडी के इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो फ्री हो जाएं और वो हमारी, अच्छा ये हमको पहले से मालूम था, ये जो वैज्ञानिक हमको बता रहे हैं ना, हमको पहले से मालूम था, हजारों साल पहले से हमको मालूम था, हमको मालूम था, मतलब सनातन धर्म जो मानते थे। इसलिए हम लोगों के समय में ग्यारह साल की उम्र में लड़कों के जनेऊ किए जाते हैं। ऐसे नहीं हम पागल थोड़ी हैं तो ऐसे जनेऊ चढ़ाते हैं। नौ साल या दस साल की उम्र में एक कान के पीछे एक नस डेवलप होती है, अगर उस नस को दबा लिया जाए तो पैरालिसिस के अटैक का खतरा कम हो जाता है। ठीक है, अब चूंकि अटैक कब होता है, ब्रेन हैमरेज का नहीं कोई सोल्यूशन है भाई, वो तो चिल्ला रहे हो ना करो तो नस तो फटेगी फटेगी। ठीक है, अब क्लास में आप पढ़ते नहीं हो तुम्हें, आओ चिल्लाओ <laughs> लड़के तो आओ चिल्लाओ बेटा, पता चला कि मासा बहुत चिल्ला रहे ना <laughs> आज निपट गए है ना, वो चिल्लाओ <laughs> तो वो तो ब्रेन हैमरेज की वजह से होता है। अब देखिए, जब इस नस को हम दबा लेते हैं, क्योंकि हम जब पानी के पास होते हैं तो हमारी बॉडी के इलेक्ट्रॉन का लीकेज होना ज़्यादा ज़्यादा पॉसिबिलिटी हो जाती है। इसलिए पहली बात तो पानी के पास भाई लेटरिन जाएंगे, बाथरूम जाएंगे, पानी तो बिना पानी चले जाएं।
<laughs> पानी पास जाना पड़ता है, तो हम इस नस को दबा लेते हैं, हम जनेऊ चढ़ा लेते हैं, तो ये नस दब जाती है। अब जनेऊ तो नियमता ताकत से चढ़ाना चाहिए, अब लोग ऐसे लटका दो की बात है, ठीक है। तो अब आप कहेंगे भाई लेडीज़ को भी तो ऐसा होता है, लेडीज़ के भी जनेऊ क्यों नहीं होता? उनका भी होता जनेऊ, लेकिन हम लोग उनका भी खुद पहन लेते हैं। जाओ, तो शादी होता है तो एक दुर्गा जनेऊ हम लोगों में होता है, यानी शादी के पहले जनेऊ एक पहना जाता है, शादी के बाद दो जनेऊ होते हैं, एक लेडीज़ का भी। हमको ना पड़े, तुमको पड़े तो पड़े, <laughs> ये ट्रेडिशन था पहले से। तो जनेऊ होने का कारण वही होता है, ठीक है। इसीलिए हम जो खड़ाऊ पहनते हैं या चप्पल पहनते हैं, क्योंकि हमारी बॉडी का जो चार्जेस हैं वो, अब, अब आप कहेंगे हमको तो ऐसे बैठालते हो, अरे वो ठीक है, इतना जल्दी नहीं होता। बॉडी का रेजिस्टेंस दस हज़ार ओम होता है, बॉडी के इलेक्ट्रॉन को रोकने के लिए इतना देर रेजिस्टेंस होता है। अगर, अगर इतना भगवान बॉडी ना बनाए ना तो दो मिनट के अंदर <laughs> जिसका देखो इलेक्ट्रॉन चला जा रहा है ऐसे हो गया, इनका होगा इलेक्ट्रॉन लीकेज हो गए। इतनी जल्दी लीकेज नहीं होते, चिंता मत करिए। वो थोड़ा सा उम्र के बढ़ने पर अब हमारी अब आई है लीकेज वाली <laughs> प्रॉब्लम, तो वो आएगी, देखा जाएगा, वो तो अलग की बात है, ठीक है। इसलिए हम चिल्लाते कम है, क्लास में भी खूब मुस्कुरा के पढ़ाते हैं, मुस्कुरा लड़के खूब बात पूछे तब भी हम मुस्कुरा के पढ़ाते हैं, वो हंसाते रहते हैं, बीच बीच में डांट भी देते हैं, क्योंकि भाई ब्रेन की नस ना फटे, देखा जाएगा। समझ में आ गई बात? तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं।